Raebareli से जहाँ पर कूड़े के ढेर में सरकारी दवाइयाँ मिली हैं, सरकारी दवाएँ मिलने से हड़कंप मच गया है। सीएचसी बछरावां की ये दवाएँ बताई जा रही हैं। तो बड़ी खबर आप तक पहुँचा रहे हैं, सरकारी दवाएँ मिलने से हड़कंप मच गया है। ये दवाइयाँ देखिए, वीडियो भी इस वक्त सामने आया है। ये तमाम सरकारी दवाएँ जो कि किसी मरीज के काम आनी थी, लेकिन ये सभी दवाएँ कूड़े के ढेर में मिली हैं, जिसके बाद में तमाम सवाल इस वक्त खड़े हो रहे हैं कि आखिर किसकी लापरवाही से ये दवाएँ मरीजों तक ना पहुंच करके कूड़े के ढेर में पहुँची हैं। सरकारी दवाओं का जो कूड़े में मिली है उसका एक वीडियो भी जमकर वायरल हो रहा है और ये वही वीडियो भी आपको दिखा रहे हैं। सीएचसी बछरावां की ये दवाइयां बताई जा रही हैं कूड़े के ढेर में जो ये सरकारी दवाएँ मिली हैं। अधिक जानकारी के साथ संवाददाता असद खान इस वक्त जुड़ गए हैं, सीधा उन्हीं का रुख करते हैं। असद, देखिए ये कोई पहला मामला नहीं है जब सरकारी दवाइयां कूड़े के ढेर में मिली हो, इससे पहले भी कई बार इस तरीके के मामले और और जगह से आ चुके हैं सामने, लेकिन उसके बाद अब जो ये मामला सामने आया इस पर क्या कुछ अपडेट्स है आपके पास में?
बिल्कुल देखिए, ये आपने बिल्कुल सही कहा है कि ये कोई पहला मामला नहीं है और लगातार डिप्टी सीएम के दो दौरे हो चुके हैं, सख्त निर्देश दिए जा चुके हैं। जिला अधिकारी जो है माला श्रीवास्तव, वो स्वास्थ्य विभाग को लेकर इस समय काफी सतर्क हैं, चूंकि डेंगू और जो वायरल के जो फीवर के जो मरीज निकलते हुए सामने आ रहे हैं उसके लिए दिशा निर्देश जारी किए गए। और सबसे बड़ी बात बताना चाहूंगा और मैं श्रेय भी देना चाहूंगा इस खबर का अपने कैमरामैन जो हमारे वसीम खान है, जो वहां से ही बिलोंग करते हैं, उन्होंने बारीकी से खबर को निकाला है और कहीं ना कहीं ये खबर जब प्रकाशित प्रकाश में आई है, वीडियो वायरल हुआ है, तो कहीं ना कहीं स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप जरूर मचा हुआ है। लेकिन स्वास्थ्य विभाग अपनी लचर कार्य व्यवस्था से अभी भी सुधर नहीं रहा है, कार्रवाई की जरूरत है और जब तक इन पर कार्रवाई नहीं होगी ये सुधरने का नाम नहीं लेंगे। और जो ये दवाएं जो मिली है ये एक्सपायरी नहीं है, आयरन की दवाएं हैं, पैरासीटामॉल है, बुखार की दवाएं हैं, तो ये दवाएं जो वहां पर अस्पताल में उपलब्ध नहीं है मरीजों को, लेकिन कूड़े के ढेर में जरूर मिल रही है। बछरावां थाना क्षेत्र के रजबहा में ये बड़ी मात्रा में दवाएं मिली है। फिलहाल अभी स्वास्थ्य का कोई भी अधिकारी इस पर बोलने के लिए तैयार नहीं है। जांच का झुंझुना जरूर थमा रहा है कि जांच की जा रही है, कार्रवाई की जाएगी। इससे पहले भी कई मामले निकले, उस पर भी लेपा पोती का काम किया गया, कार्रवाई नहीं की गई। जी।
लेकिन जिस तरीके से ये पूरा मामला इस वक्त सामने आया है असद, इस पूरे मामले में अधिकारी, ऑब्वियस सी बात है कि अधिकारी कहीं ना कहीं बचते हुए नजर आएंगे क्योंकि लापरवाही है इसमें और जांच का ढिंढोरा ही पीटेंगे, लेकिन जांच आखिर कब तक होगी? और खास बात ये जो मेन बात है कि जिन दवाइयों को मरीजों तक पहुंचना था वो दवाइयां आखिर कूड़े के ढेर में कर क्या रही हैं? किस व्यक्ति ने इन दवाइयों को अस्पताल से निकाल करके कूड़े के ढेर में पहुंचाया?
बिल्कुल, देखिए जिस तरह से मैंने पहले ही बताया, जब अधिकारियों से बात करनी चाहते हैं तो वो कैमरा फेस नहीं करते, लेकिन हाँ ये जरूर कहते हैं कार्रवाई की जाएगी। अब कार्रवाई कब की जाएगी? इससे पहले जो मामले निकले हैं उस पर अभी तक कार्रवाई नहीं की गई है, फाइलें धूल चाट रही हैं और जो नया मामला सामने आ रहा है, जबकि इस तरह से गंभीर बीमारियां जो पैर फंसा रही हैं, उसके बाद ऐसी दवाएं जो उन उपयोग में आनी चाहिए, जो एक्सपायरी नहीं है, वो कूड़े के ढेर में मिल रही है, तो कहीं ना कहीं से शर्मनाक स्वास्थ्य विभाग के लिए जरूर है।
बिल्कुल वाकई शर्मनाक है, क्योंकि एक तरफ अगर देखा जाए तो उप मुख्यमंत्री ब्रजेश पाठक लगातार दौरे करते हैं और जहां पर भी इस तरीके की लापरवाही पाई जाती है वहां पर सीधे निर्देश देते हैं कि लापरवाही को खत्म कीजिए और जो लोग लापरवाह पाए जाते हैं उनके खिलाफ भी सख्त कार्रवाई वो करते हैं, उसके बावजूद भी ये रवैया देखने को मिलता है।
बिल्कुल, देखिए लगातार आज भी ब्रजेश पाठक कई प्रदेशों पर हैं और वहां पर औचक निरीक्षण भी करेंगे, लेकिन इसका डर स्वास्थ्य विभाग को नहीं है। बेलगाम हो चुकी है स्वास्थ्य व्यवस्था Raebareli की, कहीं ना कहीं से पटरी से बेपटरी हो चुकी है। कार्रवाई की जरूरत है और कार्रवाई होगी तभी लोग सचेतेंगे और इस पर विशेष ध्यान रखेंगे। फिलहाल news1 India ने इसको प्रमुखता से दिखाया है तो असर होना संभावित है और अब देखना यह होगा कि असर कितनी देर में होता है और कितना हरकत में आते हैं अधिकारी, ये तो देखने वाली बात होगी।
चलिए शुक्रिया सर तमाम जानकारी और अपडेट्स देने के लिए। तो वाकई news1 India, क्योंकि जब भी कोई भी खबर दिखाता है तो पूरी प्रमुखता के साथ उस खबर को दिखाया जाता है और अब देखना होगा कि इस खबर को दिखाने के बाद में कब इस पर कार्रवाई की जाती है। जो लापरवाह अधिकारी है, जो लापरवाह कर्मचारी है, जिन्होंने इन दवाइयों को अस्पताल से निकाल करके और कूड़े के ढेर तक पहुंचाया, उन लापरवाह लोगों के खिलाफ कब कार्रवाई होगी ये वाकई देखना होगा।